सुंबल तोकिर खान को गलत बोल और टीना दत्ता को सही बोल के ये सब चीजे पढ़ गई है सलमान खान पे भारी सोशल मीडिया पर कर रही हैं लोग इसी टॉपिक के उपर बात चलिए हम आप लोगों को बताते हैं हाइलेट मुद्धा चालिन को जरू सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकिन को दबाए इस वीडियो को लाइक कीजे शेर कीजे आप लोगों ने सैटरडे का वार यानि की वीकिन का वार देखा जहां पर शालिन और सुंबुल के उपर ही पूरा एपिसोड निकाल दिया गया और जिल लोगों को ओपोसिट जो टीना दता थी वो इस लड़ाई में भी अपनी गेम खेल रही थी जहां पर उनके पैर पे ट्विस्ट आ गया था कभी उनका पैर जो है बहुत सही से चलता था कभी जो है वो लंगराने लग चाती थी तो ये साफ तो पर गेम दिखाई दे रही थी वीकिन के लांचन जो है सुंबुल के ओपर सल्मान खान लगाते हुए नजर आई आप लोगोंने देखा होगा कि भई सल्मान खान जो है वो एक चीज भूल रहे कि आखिरकार टीना दता ने शालिन को संभालने की क्यों कोशिश की टीना दता एपिसोड में ही कहती हुई दिखाई द गल और टीना दिखाई रहे तो कोई बड़ा एक्षिन उठा सकते हैं मैंestyle को बाहर नहीं जाने दूगी तो मैंने उसको शांत करवा दिया है तो यहां पा टीना दता ने शालिन को शांत क्यों करवा एकिए क्यों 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 कूंए दिखाई क्योंकि mcill stand बाहर ना और इवे शालीन ने उनकी एक गेम भी डिकोट की कि भाई ये बंदी जो है वो खेल गई है गेम खेलने आई है वो इसी शो के लिए बनी है उसको पता है कि अगर स्टैंड चला जाएगा तो साजिद और शिव जो है इसको इस ग्रूप से बाहर निकाल देंगे स्टैंड की व वो ये पॉइंट नहीं दिखाती है आगे कार टीन अदर तक कहां से सही हो गई है और सल्मान खान को कोई चीज़े समझ में नहीं आती है क्या इस तरीके से ही पूरा एपिसोड निकाल दिया है सही का साथ नहीं गलत का साथ दिया है क्या सिखा रहे हो तो जनता को क्या सही जो होता है वो गलत होता है और जो गलत होता है वो सही होता है इसी तरीके से क्या सब रियालिटी सब लोगों की लाइफ चलेगी इस तरीके से जो है सल्मान खान के उपर और मेकर्स के उपर जंदा भड़कती हुई नजर आ रही है इस लड़ाई में आपकी नजर में कौन स तीना या सुबूल आप बताईए सीके साथ में लेते हुजासत नमस्टा